हेलो दोस्तों, नमस्कार। santoshi ias में आप सभी का स्वागत है। ये लक्ष्मीकांत का चैप्टर आपका सेकंड लाया हूँ। इससे पहले ना हमने एक चैप्टर लाया था फंडामेंटल ड्यूटीज, तो वहाँ पर हमने कवर कर दिया है। आप सबने लेक्चर को काफ़ी पसंद किया, इसीलिए हमने आपका फीडबैक लिया था। आपने कहा था सर इसको कंटिन्यू करिए, तो हम इसको कंटिन्यू कर रहे हैं। तो आपका जो लक्ष्मीकांत है नया एडिशन पूरा ए टू जेड आपको एक समरी के फॉर्म में, समरी कह सकते हैं क्या वही कह सकते हैं। आप इसको पढ़ने के बाद जाइएगा, जब आप वहाँ पर लक्ष्मीकांत पढ़ेंगे तो आपको पूरा डिटेल में समझ में आएगा, ठीक है। आज आपको ये पता चलेगा कि ये संसद में साधारण बहुमत क्या होता है, Simple Majority क्या होती है। सिंपल सबसे टफ ये होता है संसद में एक विशेष बहुमत, Special Majority में कई उपबंध आ जाते हैं ना, तीन उपबंध आ जाते हैं, मतलब तीन प्रकार से ये हो सकते हैं। तो ये भी आज हम आपको बताएंगे कैसे ये आपका Special Majority होता है, ठीक है। तो ये सभी आपका कहाँ से सोर्स है, लक्ष्मीकांत से है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। अब देखिए आपका ये सामान्य अध्ययन का जो ये सिलेबस है, ये सेकंड पेपर का, ये देखिए मेंस का सेकंड पेपर का ये सिलेबस है। इसमें देखिए संशोधन आपका दिया गया है, ठीक है। संशोधन नाम का ये देखिए चैप्टर दिया गया है आपके पेपर में। तो कभी भी पेपर पढ़िए, मतलब कोई भी बुक पढ़िए, कुछ भी पढ़िए, आप सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पढ़िए ताकि आपका समय कम लगे। तो चलते हैं यहाँ पर शुरू करते हैं, देखते हैं, ठीक है। ये पीडीएफ आप डाउनलोड कर लीजिएगा, Telegram का लिंक दिया गया है ताकि आपको जिसके पास सिलेबस ना हो वो सिलेबस भी देख लेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आप देखिए अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है, संविधान का संशोधन एक आपका चैप्टर है आपके लक्ष्मीकांत का, इसको हम पढ़ने चल रहे हैं। देखिए अब देखिए इसकी आवश्यकता क्यों हुई, पहले ये बताइए कि संविधान में संशोधन की आवश्यकता क्यों हुई। क्योंकि जब ये संविधान हमारा बना था तो उस समय की कंडीशन, परिस्थितियाँ कह सकते हैं, नीड कह सकते हैं, आवश्यकताएं हमारी उस समय क्या थी, वो सब डिफरेंस थी, मतलब डिफरेंट थी आज के प्रेजेंट टाइम के सिचुएशन में। क्यों? क्योंकि आज की आपके प्रेजेंट टाइम की सिचुएशन कुछ और है और उस समय की सिचुएशन कुछ और थी। तब इसीलिए हम समय समय पर क्या कर, किया जाता है, अमेंडमेंट किया जाता है, संशोधन किया जाता है। किसके? आपके कॉन्स्टिट्यूशन में संशोधन किया जाता है। तो देखिए ऐसा भी हो सकता है कि इसका प्रोसेस टफ है कि इसका प्रोसेस सिंपल है। तो देखिए ब्रिटेन के समान आसान नहीं, ठीक है। तो ये कह सकते हैं कि जो ब्रिटेन का संविधान है उसको संशोधन करना, मतलब अमेंडमेंट करना बहुत ही आसान है।
लेकिन जो यूएस की तरह जो है कठिन नहीं है। तो हम ये कह सकते हैं कि यूएस की तरह कठिन भी नहीं है। तो ये कह सकते हैं कि जो ब्रिटेन का संविधान है वो बड़े आसानी से आप संशोधन कर सकते हैं और यूएस का संविधान बहुत टफ तरीके से संशोधन होता है। तो हम कह सकते हैं न इसके तरह आसान है न यूएस की तरह कठिन है। तो हमारा संविधान है कैसा? तो हमारा संविधान कह सकते हैं न लचीला ही है न कठोर है। तो, तो आपका संविधान न लचीला है और न कठोर है, दोनों का एक मिक्सचर है, ठीक है। तो ये आप अगर आपसे कोई पूछे कि हमारा संविधान कैसा है, ठीक है, रिजिड है या फ्लेक्सिबल है, तो आप कह सकते हैं दोनों का मिक्सचर है, ठीक है। तो चलते हैं, ये देखिए, अब देखिए आपसे ये भी पूछ सकता है, ये देखिए ये प्री में कई बार पूछता है कि ये किस भाग में है, तो भाग कौन सा बताएंगे, भाग 20 बताएंगे। कितना? भाग 20 बताएंगे, पार्ट 20 बताएंगे। Article 368 में, Article 368 में दिया जाता है कि ये आपका कहाँ पर संविधान संशोधन Article 368 है, ये कहाँ से लिया गया है, मतलब ये आप कैसे कह सकते हैं कि वहाँ पर संविधान संशोधन होता था उसी देश से हमने ले लिया है। तो साउथ अफ्रीका से, साउथ अफ्रीका से हमने संविधान संशोधन की परंपरा को लिया है कि जैसे वहाँ पर होता था तो हमारे मतलब भीमराव अंबेडकर जी ने मतलब या संविधान को जो बनाए थे, शामिल थे, सबने वहाँ से ले लिया, ठीक है। तो Article 368 से, ठीक है, संविधान संशोधन होता है। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, संसद अपनी संवैधानिक शक्ति का प्रयोग करते परिवर्धन, परिवर्तन और निरसन कर सकता है। मतलब इनका कहने का मतलब है संसद अपनी शक्ति का प्रयोग करके संविधान में अमेंडमेंट कर सकता है, किसी संविधान मतलब किसी पार्ट को जोड़ सकता है, किसी कानून को जोड़ सकता है, हटा सकता है, ये कर सकता है। लेकिन एक चीज़ है, मूल ढांचे में मूल ढांचे से संबंधित ना हो। इनका मतलब, कहने का मतलब है कि जैसे आप मूल ढांचे को, बेसिक स्ट्रक्चर को चेंज ना करिए, ठीक है, आप तीन सौ अड़सठ का यूज करिए बट बेसिक स्ट्रक्चर का यूज मत करिए। बेसिक स्ट्रक्चर मतलब क्या होता है, जैसे आपकी बिल्डिंग है, उस बिल्डिंग के आप यहाँ पर जैसे मान लेते हैं आपकी ये बिल्डिंग है, ये बिल्डिंग है, यहाँ पर आपका किचन है और यहाँ पर आपका रूम है, ये रूम है और ये किचन है, ये रूम है, ये किचन है। तो आप किचन को यहाँ पर कर सकते हैं और रूम को ये पूरा इधर कर सकते हैं, ठीक है। तो किचन को आप साइड मतलब नॉर्थ में कर रख सकते हैं, साउथ में रख सकते हैं या वेस्ट में रख सकते हैं, या आप रूम को नॉर्थ में, वेस्ट में, साउथ में कहीं रख सकते हैं। लेकिन जो आपकी ये नींव है, नींव, नींव जानते हैं, अंदर जो नींव पड़ती है, उसको छेड़खानी नहीं करेंगे, क्योंकि अगर उसको छेड़खानी करेंगे तो आपकी पूरी बिल्डिंग ही गिर जाएगी। तो वही होता है मूल ढांचा, बेसिक स्ट्रक्चर। तो आप कुछ भी करिए, कोई भी संशोधन करिए, लेकिन उसकी नाव नींव जो होती है, नींव एक बीम जिस पे, जिस जो कह सकते हैं एक बीम नीचे अंदर पड़ी रहती है जिस पे आपका पूरा बिल्डिंग टिकी होती है, उसको आप कोई छेड़खानी नहीं करेंगे। तो ये होता है मूल ढांचा। ये कब आया? यह व्यवस्था के, केशवानंद भारती मामले में 1973 में दिया गया कि आप अपने अनुसार या जो आपको लगे कि आप यहाँ पर अब प्रेजेंट टाइम में इसकी ज़रूरत है तो आप जोड़िए घटाइए सब कुछ करिए, ठीक है। संविधान में अमेंडमेंट करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस उसके बेसिक स्ट्रक्चर को मत टच करिएगा। किस मामले में दिया गया? केशवानंद भारती मामले में 1973 में दिया गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर संशोधन की प्रक्रिया क्या है, इसका प्रोसेस क्या है, procedure of procedure for amendment इसका क्या होता है। देखिए संसद के किसी भी सदन में, लेकिन राज्य विधानमंडल में नहीं। इनका कहने का मतलब है कि आप राज्यसभा में इसको संविधान संशोधन को पहली बार पेश कर सकते हैं और लोकसभा को मतलब पहली बार पेश कर सकते हैं। ये जब संविधान संशोधन लाना हुआ, कोई विधेयक मतलब बिल लाना हुआ, तो चाहे आप राज्यसभा में जिसको अपर अपर हाउस कहते हैं आप, चाहे आप लोकसभा में जिसको लोअर हाउस कहते हैं, कोई भी किसी कहीं भी आप पेश कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कहाँ पर, चाहे राज्यसभा या लोकसभा में, लेकिन विधानसभा विधानमंडल में आप नहीं पेश कर सकते। जैसे कोई संविधान संशोधन है तो वो ये नहीं कर सकते कि इसको योगी जी पेश करेंगे उत्तर प्रदेश में, या तमिलनाडु के मुख्यमंत्री स्टालिन उसको अपने यहाँ पेश करेंगे संविधान संशोधन, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर किया गया है मंत्री और गैर सरकारी सदस्य द्वारा, ठीक है, लाया जा सकता है। देखिए मंत्री या गैर सरकारी सदस्य द्वारा लाया जा सकता है। इसका मतलब क्या होता है, सरकारी सदस्य और गैर सरकारी सदस्य। देखिए जब आपका इलेक्शन, अभी देखिए इलेक्शन चल रहा है, इलेक्शन होने वाला है जो लोकसभा का, लोकसभा इलेक्शन जब हो जाएगा तो कई कैबिनेट मंत्री शपथ लेंगे। कैबिनेट की जो कैबिनेट होता है, जो पूरा ये गवर्नमेंट होता है, ये ये पूरी गवर्नमेंट होती है, सबसे अंदर का जो पार्ट होता है वो कैबिनेट होता है। इसके ऊपर जो होता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होता है, ठीक है। तो वो जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होता है वो थोड़ी सी बड़ी बॉडी होती है। बड़ी का मतलब ये नहीं उसके पास पावर ज़्यादा होता है, पावर तो आपके कैबिनेट मंत्री के पास ज़्यादा होता है, लेकिन इसके ऊपर जो होते हैं वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होते हैं, मंत्री परिषद उसको बोले बोला जाता है। तो वहाँ पर ज़्यादा होते हैं, ठीक है। लेकिन ये जो कैबिनेट मंत्री होते हैं यहाँ पर संख्या कम ही होती है, लगभग 10 से 12 इतने ही होते हैं, लेकिन इनके पास काफ़ी पावर होती है, ठीक है।
और ये जो डिसीजन लेते हैं प्रधानमंत्री से मिलकर वो इफ़ेक्टिव डिसीजन माना जाता है। तो कैबिनेट मंत्री जैसे आपके प्रेजेंट टाइम में कौन है, अमित शाह जी हैं, राजनाथ सिंह हैं, नितिन गडकरी जी हैं, मतलब ये सब कैबिनेट मिनिस्ट्री में आ जाते हैं, ठीक है। तो इनके द्वारा लाया जा सकता है या किसके द्वारा लाया जा सकता है, या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, ये जो ऊपर वाला है, ऊपर वाले हैं, तो इनमें क्या कर सकते हैं, जैसे आप किस मतलब किसी राज्य मंत्री जो है उनको आप बता सकते हैं कि ये ये भी ला सकते हैं, ठीक है, तो वो भी आपका ला सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके सरकारी सदस्य हो गए। तो सरकारी सदस्य ये सब मत समझिएगा कि वो सरकारी नौकरी पाएँ, सरकारी नौकरी नहीं, वो मंत्री हो सकते हैं, चाहे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के मंत्री हो सकते हैं, चाहे वो कैबिनेट मंत्री हो सकते हैं, तो दोनों हो सकते हैं, ठीक है। अब देखिए ये मैं ये मंत्री और या गैर सर गैर सरकारी सदस्य क्या होते हैं, देखिए चाहे एनडीए हो, ठीक है, एनडीए मतलब जो आपका बीजेपी का पूरा अलायंस है उसको एनडीए कहते हैं, ठीक है। तो जो बीजेपी के पूरे अलायंस में कोई भी एमएलए हो, एमपी हो, कोई भी हो, उसमें से अगर आपका जो एम वो सॉरी एमएलए नहीं, एमपी सॉरी एमएलए नहीं एमपी, तो जो एमपी हो, चाहे वो राज्यसभा का हो चाहे लोकसभा का हो, एमपी हो, वो आपका ला सकता है, लेकिन वो मिनिस्टर नहीं है, मतलब मंत्री नहीं है, ना काउंसिल मिनिस्टर है ना कैबिनेट में, लेकिन वो भी ला सकता है। तो ये होता है गैर सरकारी सदस्य और सरकारी। जो मतलब मंत्री रहे वो सरकारी सदस्य होता है, जो मंत्री नहीं है वो गैर सरकारी सदस्य होता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब देखिए दोनों सदनों के विशेष बहुमत द्वारा सदन की कुल संख्या के आधार पर सदन में उपस्थित सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से मतदान द्वारा होना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ कि आपका कि पाँच सौ तिरालीस सीट है तो पाँच सौ तिरालीस सीट के आधे दो सौ बहत्तर मान लीजिए होता है, तो दो सौ बहत्तर और आध ये उसका जिस जितने उपस्थित हैं उसका दो बटे तीन। इसको अभी हम ना कहाँ से बताएंगे, नीचे आपको हम पूरा एक्सप्लेन करेंगे, सिर्फ इतना यहाँ पर देख लीजिए बस। इसको अभी हम नीचे एक्सप्लेन करेंगे तब आपको पूरा समझ में आ जाएगा, क्योंकि इसमें थोड़ा सा आपको मैथ लगाना है, ठीक है। आप बने रहिए, आपको आज कंफर्म हो जाएगा कि ये मेजॉरिटी, ये सिंपल मेजॉरिटी, ये होता क्या है। प्रत्येक सदन में बहुमत को अलग-अलग पारित कराना अनिवार्य है, ठीक है। संयुक्त बैठक का प्रावधान नहीं है। तो आपके पेपर में ये पूछ सकता है क्या यहाँ पर आपका जब ये अमेंडमेंट होता है, Constitution amendment, यहाँ पर क्या ज्वाइंट सिटिंग सही है प्रावधान? ज्वाइंट सिटिंग का कोई प्रावधान नहीं है। क्यों? क्यों आपका संयुक्त बैठक का कोई प्रावधान नहीं, अलग-अलग ही पास होना है। पहले चाहे राज्यसभा में पास करिए फिर लोकसभा में जाइए, या लोकसभा में पास करिए राज्यसभा में जाइए, ऐसा ही हो सकता है, ठीक है। ये नहीं कि एक ही साथ बैठ के पास कर दें, कैसे ऐसे क्यों नहीं होता, इसके पीछे भी रीजन जान लीजिए। देखिए जो राज्यसभा होता है वो माना जाता है कि जो स्टेट के ये मतलब कुछ लाभ होता है वो कुछ होता है, मतलब आप कह सकते हैं जो उनके स्टेट के कुछ ज़रूरतें होती उनको पक्ष लेकर रखता है, ठीक है। मतलब वो माना जाता है कि जो राज्य जितने हैं उनका पक्ष रखा रखा जाता है राज्यसभा में, ठीक है। तो क्या अगर आपका संयुक्त बैठक का मान लीजिए प्रावधान कर दिए और आपका क्या हुआ, ये लोकसभा में ऐसी मतलब मेजॉरिटी ये आपका पार्टी है जो आपका लोकसभा में काफ़ी ज़्यादा मेजॉरिटी से है, ठीक है। तो क्या हुआ, वो तो लोकसभा में जो काफ़ी ज़्यादा मेजॉरिटी से तो, तो पास ही हो जाएगा। जो जॉइंट सीटिंग का क्या मतलब, वो अपना पास कर लेंगे, राज्यसभा से कोई मतलब ही नहीं रहेगा, ठीक है। तो ऐसे नहीं, मतलब यहाँ देखा जाता है कि राज्यसभा का भी उतना योगदान हो जितना योगदान आपका लोकसभा का हो, इसीलिए अलग-अलग पारित करवाया जाता है। पहले आप राज्यसभा में पारित करिए, फिर लोकसभा में पारित करिए, ताकि वहाँ पर दोनों लोगों का व्यू मिले, चाहे राज्य का भी व्यू मिले राज्यसभा के द्वारा और लोकसभा ये केंद्र का भी मिले, वो भी तो राज्य से ही आते हैं बट लेकिन केंद्र का माना जाता है, ये माना जाता है ये केंद्र का मिले लोकसभा के द्वारा, ठीक है। तो ये इसीलिए इसका संयुक्त बैठक का प्रावधान नहीं किया गया है। किसमें, ये आपके जो ये ज्वाइंट सिटिंग मतलब ये Constitution amendment में, ठीक है, ये याद रखिएगा। संसद के दोनों सदनों में पारित होने के बाद राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है। राष्ट्रपति संसद के पुनर्विचार के लिए भेज नहीं सकता, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा, जो अमेंडमेंट बिल होता है, Constitution amendment Bill हो, इसको राष्ट्रपति दोबारा नहीं भेज सकता कि आप जाइए फिर इसको लेकर आइए, नहीं भेज सकता। चौबीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर में राष्ट्रपति को स्वीकृत के लिए बाध्य किया गया, ठीक है। पहले वो भेज सकता था, पहले स्वीकृत दे या ना दे वो राष्ट्रपति पर थी, लेकिन चौबीसवां संशोधन ये आपका किसका प्री का फैक्ट है, तो चौबीसवां जो संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर को राष्ट्रपति को स्वीकृत के लिए बाध्य किया गया था, ये याद रखिएगा। अब देखिए संविधान संशोधन जो होता है वो तीन प्रकार से होता है। एक साधारण बहुमत द्वारा संविधान संशोधन होता है, एक विशेष बहुमत द्वारा, ये दूसरा वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये विशेष बहुमत द्वारा। और ये तीसरा क्या है, संसद के विशेष बहुमत एवं आधे राज्य विधानमंडलों के संतुष्ट के आधार पर, मतलब जो स्टेट है उनके रेक्टिफिकेशन के द्वारा भी आपका ये होता है, ठीक है। तो एक साधारण बहुमत, एक विशेष बहुमत, एक विशेष बहुमत और राज्य जितने 50%, जैसे 28 राज्य हैं, 14 राज्य आपको वहाँ पर सहमति देनी ही पड़ेगी, ठीक है। मतलब 50%, 50% राज्य को भी वहाँ पर मान लीजिए कोई बिल आ रहा है, ये किस प्रकार के बिल होंगे, जिसमें आपका फेडरल की बात किया जाएगा, संघीय ढांचे की बात किया जाएगा, मतलब संघीय ढांचे मतलब जहाँ पर आपका राज्य और ये स्टेट मतलब राज्य और केंद्र, ठीक है, दोनों का आपका ये कुछ लाभ या हानि को, कोई भी बिल इनके अकॉर्डिंग आएगा कि किसी पे चेंज करना है कुछ भी, तो ये आपका ये विशेष बहुमत यौन राज्य के आधे से आधे, आधे से ज़्यादा सदस्यों मतलब राज्यों की संतुष्टि चाहिए ही, ठीक है, ये याद रखिएगा। अभी देखिए तीनों के बारे में हम पूरा एक्सप्लेन करेंगे तो आपको पता चलेगा। देखिए अब देखिए यहाँ पर संसद के साधारण बहुमत Simple Majority होती क्या है। देखिए Simple Majority क्या होती है, इसमें आने वाले सभी संशोधन तीन सौ अड़सठ की सीमा से बाहर होते हैं। ठीक है, जो Simple Majority, इसमें Simple Majority में कुछ बिल होते हैं जिनको पास किया जाता है, वो ऑर्डिनरी बिल। ये देखिए Simple Majority में यही ऑर्डिनरी बिल आते हैं, जैसे नए राज्यों का प्रवेश और गठन, इसमें आप तीन सौ अड़सठ के दायरे में नहीं ला सकते, ठीक है। ये क्या Article तीन सौ अड़सठ के दायरे में ये नहीं आता, नए राज्यों का प्रवेश और गठन या नए राज्यों के निर्माण और उसके क्षेत्र की सीमाओं के से संबंधित राज्यों के नाम, मतलब जैसे आपका बिहार से झारखंड बना तो ये सब आपका तीन सौ अड़सठ के अकॉर्डिंग नहीं बना। या नए राज्यों का प्रवेश या गठन, मान लीजिए प्रवेश कौन सा, सिक्किम भारत का राज्य बना नाइनटीन सेवेंटी फाइव में, वो आपका तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत नहीं आया था, ठीक है। राज्य विधान परिषद का निर्माण और उसकी समाप्ति, जो राज्य विधान परिषद का निर्माण किया जाता है, जैसे कई राज्यों में आपका राज्य विधान परिषद है, शायद छः राज्यों में राज्य विधान परिषद है, तो उसका अगर निर्माण करना हो या उसका समाप्ति करना हो तो ये सब Simple Majority में आता है। किसमें? Simple Majority में आता है। मतलब आप Simple Majority मतलब ये कि जितने पूरे सज, अभी इसको बताएंगे कितना Simple Majority होता है, ठीक है। पहले इतना देख लीजिए कि क्या-क्या इसमें होता है Simple Majority में, इसके बाद अभी बता भी देंगे क्या होता है, ठीक है। ये देखिए हमने एक एग्जाम्पल लिया है थोड़ा सा, तो आपको समझाने के लिए Simple Majority कैसे होती है। दूसरी अनुसूची में राष्ट्रपति, राज्यपाल, लोकसभा अध्यक्ष और न्यायाधीशों के आदि के लिए परिलब्धियां और भत्ते। इसका मतलब क्या है, जो दूसरी अनुसूची, आपको ये भी याद होना चाहिए, ये भी आपका प्री का क्वेश्चन बन गया कि मतलब दूसरी अनुसूची में क्या है, वेतन और भत्ते। किसका, राष्ट्रपति का, राज्यपाल का, लोकसभा का, न्यायाधीशों के, वो ये न्यायाधीशों के, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या होता है, ये भी आपका Simple Majority में ही आता है। संसद में गणपुत्र, गणपूर्ति, गणपूर्ति मतलब क्या होता है, संसद में कितने लोग होंगे तभी आपकी कार्रवाई चलेगी। तो संसद में कितने लोग अभी प्रेजेंट माना जाता है कि पचपन लोग होंगे तो आपका दस परसेंट माना जाता है कि इतने लोग हो जाएं टोटल का, तब भी कार्रवाई आप चली जाएगी, चलेगी। लेकिन आपका संसद आपका Simple Majority के द्वारा इसको चेंज भी किया जाता है, ज़्यादा नहीं, सिर्फ Simple Majority के द्वारा चेंज कर सकते हैं। संसद में सदस्यों के वेतन भत्ते Simple Majority, संसद में प्रक्रिया नियम ये भी सिंपल है। संसद में अंग्रेजी भाषा का प्रयोग किया जाए ना किया जाए ये भी Simple Majority से ही बता दिया जाएगा या ला दिया जाएगा, अमेंडमेंट कर दिया जाएगा, ठीक है। राजभाषा का प्रयोग, हिंदी जैसे राजभाषा हमारी है तो उसका प्रयोग ये सिंपल मेजॉरिटी से है। नागरिकता की प्राप्ति और समाप्ति, ये याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी सी ए ए लागू हुआ है तो उसमें आपका इसी से संबंधित है, तो नागरिकता वाला देख लीजिएगा किसमें सिंपल मेजॉरिटी से होता है। पांचवीं अनुसूची में जिससे अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और छठवीं अनुसूचित जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से, तो ये जो पांचवीं अनुसूची है और छठवीं अनुसूची है, ठीक है, ये दोनों भी आपके सिंपल मेजॉरिटी से ही इसमें अमेंडमेंट किया जा सकता है। अब देखिए यहाँ पर इतना याद रखिए, ये सब सिंपल मेजॉरिटी है, ठीक है। अभी बताएंगे कौन, मतलब ये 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 वाला मेजॉरिटी, Special Majority में कौन सा आएगा, ठीक है। संसद का राज्य विधानमंडल के लिए निर्वाचन और निर्वाचन क्षेत्रों का पुनर्निर्धारण, ये सब भी आपका जो राज्य विधानमंडल है, ये संसद है, या निर्वाचन क्षेत्रों का कौन सा निर्वाचन क्षेत्र को बढ़ाया जाए घटाया जाए, ये सब आपका सिंपल मेजॉरिटी में आता है। आप सिंपल मेजॉरिटी होती क्या है ये भी देख लीजिए। देखिए सिंपल मेजॉरिटी में क्या होता है, उपस्थित एवं मतदान करने वालों का बहुमत होता है। क्या होता है? उपस्थित एवं मतदान करने वालों का बहुमत होता है। मान लीजिए अभी आपके राज्यसभा में सौ लोग प्रेजेंट हैं और मतदान के समय बीस लोग अनुपस्थित हो गए। देखिए सौ लोग आए राज्यसभा में, बीस लोग चाय पीने के चले गए। जब उस समय जब मतदान चल रहा है तो बीस लोग वहाँ से उठे, कहीं चले कैंटीन में चाय पी के आते हैं। कितने लोग बचे? अस्सी लोग बचे। अब अस्सी लोग, देखिए यहाँ क्या लिखा गया है, P and V, present and voting, ये इसका मतलब होता है प्रेजेंट एंड वोटिंग। तो प्रेजेंट कितना थे? देखिए प्रेजेंट तो पहले सौ लोग थे, लेकिन बीस लोग क्या हुए, चाय पीने कैंटीन में चले गए और उस समय आपका वोटिंग हो रहा है। कैसे आप कॉलेज में रहते हैं तो ये सर पढ़ा रहे हैं तो आप बच्चे कुछ पाँच छः बच्चे निकल जाते हैं, अब कहते हैं सर अभी आ रहे हैं, तो बच्चे कितने, मान लीजिए पचास बच्चे थे तो पैंतालीस ही बच्चे बचे, तो उसी पैंतालीस बच्चों को होते सर पढ़ाएंगे, पाँच बच्चों को थोड़ी जो बाहर गए हैं उनको पढ़ाएंगे, या पैंतालीस बच्चे ही तो सीखेंगे। ऐसे होता है जो बीस लोग चले गए इनसे कोई मतलब नहीं है, जो ये अस्सी लोग बचे हैं इनसे मतलब होता है सिंपल मेजॉरिटी में। तो इस सिंपल अस्सी का दो हाफ करेंगे, एक जोड़ देंगे, इकतालीस लोग अगर यहाँ पर वोट दे देते हैं, ठीक है, तो आपका क्या हुआ, यह ये जो बिल हुआ ये पास हो जाता है, ठीक है। तो सिंपल मेजॉरिटी एकदम सिंपल ही है, इसीलिए इसको सिंपल मेजॉरिटी कहते हैं, साधारण बहुमत कहते हैं, ठीक है। साधारण बहुमत के द्वारा इसको पारित किया जा सकता है। अगर कहीं पर सहमत और राय दिया रहे कि ऐसा नहीं पूछा जाता क्या इस पर सब सहमत हैं, मतलब सिंपल मेजॉरिटी से ही चल रही है। क्या इस पर राय अगर दिया जाती है सहमत, हाँ, तो ये राय भी सिंपल मेजॉरिटी से ही चलती है। ये सिंपल मेजॉरिटी हिंदी में कहीं सहमत या राय दिया रहे तो उसको मानिए सिंपल मेजॉरिटी से। इसका मतलब समझे आप, फिर से एक बार बताता हूँ, सौ लोग हैं उसमें बीस लोग चाय पीने चले गए हैं कैंटीन में, अस्सी लोग बचे हैं, या आप बीस लोग नहीं गए, सौ ये सौ लोग का, लोग का करिए तो कितना हो जाएगा, सौ बटे दो पचास, एक इक्यावन, इक्यावन हो जाएगा। तो इक्यावन लोग अगर हैं दे रहे हैं वोट फेवर में तो बिल पास हो जाएगा। यहाँ पर बीस लोग चले गए, इसको बीस लोग हम इसलिए हटा दिए, यहाँ प्रेजेंट लिखा था ना इसलिए बीस लोग को हटा दिए, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं, सर मान लीजिए सौ लोग हैं बीस लोग अदर चले गए, तो इसलिए हम ये वाला एग्जाम्पल लिए, ठीक है। तो इकतालीस लोग हों और मतदान कर देंगे तो आपका ये पास हो जाएगा बिल, ठीक है, इतना याद रखिएगा। चलते हैं अब देखिए Special Majority सबसे इम्पोर्टेंट यही है, ठीक है, सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन इसी में होता है Special Majority में, संसद के विशेष बहुमत के द्वारा। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, संविधान के ज़्यादातर उपबंधों का संविधान विशेष बहुमत द्वारा किया जाता है। जो मेन मेन इशू होते हैं सबसे ज़्यादा इसी के द्वारा किया जाता है, Special Majority के द्वारा। इसमें क्या होता है देखिए, मतलब क्या होता है, प्रत्येक सदन के कुल सदस्यों का बहुमत दो सौ बहत्तर या एक सौ चौबीस, मतलब राज्यसभा में एक सौ चौबीस या दो सौ बहत्तर, और मतदान करने वाले सदस्यों का दो तिहाई मत बहुमत, ठीक है। तो ये सब अभी हम पूरा मैथ के फॉर्म में लगाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। अब देखिए कुल सदस्य क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है कि कुल संख्या से है, चाहे वो रिक्तियां हो चाहे अनुपस्थित हो, उससे नहीं मतलब। जैसे आपके लोकसभा में प्रेजेंट टाइम में पाँच सौ तिरालीस हैं, पहले कितने थे, पाँच सौ पैंतालीस थे, लेकिन क्या हुआ पाँच सौ पैंतालीस थे, लेकिन क्या हुआ आपका दो एंग्लो इंडियन को हटा दिया गया, ठीक है। अब पाँच सौ तिरालीस ही बचे लोकसभा में। अब देखिए लोकसभा में जो पाँच सौ तिरालीस आपके सदस्य बचे उनका पूरा देखा जाता है, ठीक है। इसका मतलब हम यहाँ लिखे हैं कि कुल सद कुल संख्या से चाहे रिक्तियाँ हो या अनुपस्थित हो, मतलब ये नहीं देखा जाता है कि मतलब कि जैसे अभी राहुल बीच में क्या हुआ था, राहुल गांधी सब कई सदस्य का मतलब हटा दिया गया था, तो राहुल गांधी का अभी राहुल गांधी चर्चा में तो आप सब जानते हैं, तो इसलिए मैं उनका एग्जांपल ले रहा हूँ। जैसे राहुल गांधी को संसद के सदस्य से हटा दिया गया था, लेकिन उनका भी जोड़ा जाएगा, ये नहीं कि नहीं जोड़ा जाएगा, उनका भी जोड़ा जाएगा, तभी तो पाँच सौ तिरालीस बनेगा। तो सबका, जैसे आपका संजय सिंह आम आदमी पार्टी को, उनको भी हटा दिया, वो भी जेल गए थे, तो वो भी शपथ दोबारा ले, लेकिन जब कोई वोटिंग होगी विशेष बहुमत में तो उनका भी रहता है, सबका रहता है, ठीक है। तो इसीलिए विशेष बहुमत इंपॉर्टेंट होता है कुल सदस्यों का, और बहुमत मतदान करने वाले दो तिहाई, अभी ये भी बताता हूँ आपको ये। अब देखिए इसमें होता क्या क्या है, जब आपका कहे कि Special Majority से कोई बिल पास किया जाता तो आपके मन में आता होगा ना कौन-कौन से बिल होते हैं जो इतना टफ होता है, ठीक है। तो ये होते हैं मूल अधिकार, फंडामेंटल राइट। फंडामेंटल राइट से जितने भी इम्पोर्टेंट आपके आर्टिकल आपको चेंज करना है, लाना है, जैसे कि आप कह सकते हैं कि आपका जो संपत्ति वाला था, संपत्ति वाला था ना, Article 31 हटा दिया गया, तो वो क्या है, विशेष Special Majority से ही हटाया गया, लाया गया, ठीक है। ये नहीं कि आपका Simple Majority से हो गया। तो ये फंडामेंटल राइट से जितने हैं, डीपीएसपी से, ठीक है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत डीपीएसपी से भी आपका ये सब किस किससे चलता है, Special Majority से चलता है, मतलब Special Majority ही इसमें काम आता है। वह उपबंध जो प्रथम और तृतीय श्रेणी से संबंध नहीं है। अब प्रथम और तृतीय श्रेणी क्या होता है, तो यहाँ देखिए हम बताए हैं क्या है प्रथम तृतीय, ये साधारण बहुमत से जो संबंध नहीं है और विशेष बहुमत द्वारा और राज्य विधानमंडलों के संत मतलब रेक्टिफिकेशन के द्वारा ये मतलब इसमें नहीं आता है, वो सभी इसमें आएगा, दूसरे में आएगा, ठीक है। अब देखिए तो इसमें सिर्फ इतना याद करिएगा, फंडामेंटल राइट, डीपीएसपी और जो ऐसे मतलब उपबंध है, ऐसी सूचियाँ मतलब जो आपका पहले और तीसरे में नहीं संबंधित, सिर्फ दूसरे से संबंधित ये है, ठीक। अब देखिए Special Majority में भी तीन टाइप के होते हैं, ठीक है। Special Majority में तीन टाइप कैसे होते हैं, देखिए एक होता है कुल सदस्यों के दो तिहाई बटे तीन बहुमत द्वारा। कैसे, देखिए इसमें कैसा होता है, जैसे राष्ट्रपति को जब हटाया जा सकता है तो आपसे पूछा जाता है, प्री में क्वेश्चन पूछा जाता है कि राष्ट्रपति को कैसे हटाया जाएगा, ठीक है। तो राष्ट्रपति को कैसे हटाया जाएगा, जो आपके सदस्य होंगे पाँच सौ तिरालीस का, उनका सिर्फ दो बटे तीन कर दीजिए बस, ठीक है। ये पहला मतलब Special Majority में पहला पार्ट हो गया, ठीक है। याद रखिएगा ये Special Majority का पहला पार्ट है, इसमें अभी दो पार्ट और हैं। तो अगर आपको राष्ट्रपति को हटाना है तो पाँच सौ तिरालीस का दो बटे तीन कर दीजिए। अगर दो बटा तीन आ जाता, मतलब पाँच सौ तिरालीस का दो बटा तीन कितना, तीन सौ बासठ लोग, ठीक है। तो इतना अगर बहुमत आ जाता है बहुमत द्वारा तो आपका क्या होगा, Special Majority. दो सौ पैंतालीस का दो बटा तीन एक सौ तिरसठ होता है, आ गया तो आपका राष्ट्रपति हट जाएगा, ठीक है। तो आपको राष्ट्रपति को अगर हटाना है तो आप सिर्फ कुछ मत करिए, जितना पाँच सौ तिरालीस का दो बटा तीन करिए और राष्ट्रपति को राष्ट्रपति हट जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका ये ये मतलब अब आप सोचेंगे कैसे होगा। अब जैसे तीन सौ बासठ हो गया, पाँच सौ तिरालीस लोग हैं आपके लोकसभा में कितने गए, अभी जाएंगे कितने, जो मतलब अप्रैल मई तक तो कितने लोग जाएंगे, तो ये पाँच सौ तिरालीस लोग जाएंगे। पाँच सौ तिरालीस में से अगर इसमें तीन सौ बासठ या तीन सौ तिरसठ लोग मतदान कर दिए पाँच सौ तिरालीस में से, तो अगर राष्ट्रपति को हटाना है तो ये आपका हट जाएंगे। दो सौ पैंतालीस में से अगर एक सौ तिरसठ लोग मतदान कर दिए, ठीक है, दो सौ पैंतालीस में से एक सौ तिरसठ लोग मतदान कर दिए तो आपका क्या हुआ, राष्ट्रपति हट जाएंगे, ठीक है। ये दूसरा क्या हुआ, उपस्थित एवं मतदान करने वाले सदस्यों का दो बटे तीन। अब देखिए यहाँ पर ये क्या होता है, उपस्थित एवं मतदान करने वाले, तो उपस्थित मान लीजिए 120 लोग उपस्थित हुए हैं, ठीक है, राज्यसभा में 100, राज्यसभा में छोटा है तो इसलिए ये राज्यसभा ले रहा हूँ। 120 लोग मान लीजिए उपस्थित हुए हैं, आज 120 ही लोग आए हैं राज्यसभा में, उसका दो बटे तीन, अगर उसका दो बटे तीन करते हैं तो ये 80 लोग आता है। तो अगर 80 लोग आपका ये मतदान कर देंगे तो आपका जो भी बिल पास होगा ये होगा। ये दूसरा वाला है, Special Majority का दूसरा वाला। ये तो दो उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट कौन सा है, आपका तीसरा वाला इम्पोर्टेंट है। यही देख लीजिए, चाहे सबको भूल भी जाइएगा, ठीक है, क्योंकि इसी में सब कुछ है। आपका जो अमेंडमेंट पढ़ रहे हैं ये टॉपिक, इस सॉरी सॉरी इसी में सब कुछ दिया गया है। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, देखिए यहाँ पर हम बताता हूँ, यहाँ पर लिखा गया प्रत्येक सदन के कुल सदस्यों के संख्या के बहुमत द्वारा। अब देखिए बहुमत द्वारा क्या होता है अभी वो भी बताते हैं। उपस्थित एवं मतदान करने वाले सदस्यों के दो बटे तीन बहुमत द्वारा यहाँ दो कैलकुलेशन होगा, ठीक है। ये क्या होता है, देखिए इसमें कौन-कौन से आ जाते हैं, तो ये जो संविधान संशोधन करना हुआ ये आता है, सी ए जी को अगर हटाना हुआ इसमें आता है, एस सी और हाई कोर्ट के जज को हटाना हुआ, न्यायाधीश को हटाना हुआ इसी में आता है, ठीक है, स्पेशल बहुमत द्वारा, ठीक है, और दो बटे तीन। चीफ इलेक्शन कमीशन को हटाना है, और आपका इसका प्रयोग विधान परिषद बनाने के लिए भी किया जाता है। अब देखिए राज्य भी इसका, देखिए दो चीज़ें होती है, एक जब आप आपका संसद, इस इसकी बात कर रहे हैं, पांचों की बात कर रहे हैं, जब संसद आपका विधान परिषद का गठन करेगा, ठीक है, तो वहाँ पर सिंपल मेजॉरिटी की बात होगी। लेकिन अगर राज्य आपका विधान परिषद का गठन करना चाहता है, ठीक है, अगर संसद करना चाहता है तो वहाँ सिंपल मेजॉरिटी, लेकिन अगर राज्य को किसी, जैसे आप हमारे उत्तर प्रदेश में मान लीजिए नहीं है, ठीक है, तो राज्य उत्तर प्रदेश को गठन करना है तो उत्तर प्रदेश में अपना ये जो ये यहाँ विधान मतलब उत्तर प्रदेश का सदन है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, होगा दो बटे तीन, ये जो मेन ये वाला ये वाला फार्मूला है ये वाला लागू होगा, इसके बाद केंद्र सरकार को भेजा जाएगा, ठीक है। तो यही लिखा गया है, राज्य भी इसका प्रयोग कर सकते हैं विधान परिषद बनाने के लिए। तो राज्य अगर विधान परिषद बनाना है तो राज्य में भारी बहुमत होना चाहिए, तभी वहाँ बन पाएगा, ठीक है। अब देखिए इसमें होता क्या है ये पहले देख लीजिए। अब पहले हम एग्जाम्पल लेते हैं राज्यसभा का, राज्यसभा का एग्जाम्पल लेते हैं फिर आपको दिखाते हैं। अब देखिए राज्यसभा में कितने सीटें हैं, 245 सीटें हैं, बटे दो करेंगे कितना आ गया 122.5, एक और बढ़ा देंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा 124 मान लीजिए, ठीक है, 123.5 हो गया तो 124 मान लीजिए, तो 124 आपका विधान, ये मतलब राज्य विधान, सॉरी राज्य विधान का करें राज्यसभा के लिए ये 124 मेजॉरिटी। अब देखिए केस दो केस बनेगा, ठीक है, ये तो आपका ये पहला वाला कह रहा है प्रत्येक सदन के कुल सदस्य संख्या के बहुमत द्वारा। अब देखिए कुल बहुमत क्या होता है कि आधे से थोड़ा सा ज़्यादा रहे, आधे से जैसे 245 है तो आधे से थोड़ा सा तो ज़्यादा ही 124, ठीक है। तो ये पहला वाला फुलफिल कर दिए आप कि आपका कितना दो एक सौ चौबीस हो गया, ठीक है। अगर मतलब 245 सदस्य हैं उसमें से आधा मतलब आधा करें एक करें, ये मतलब 124 सदस्य आप जुटा लिए। मान लीजिए बीजेपी वाले एनडीए वाले 124 सदस्य जुटा लिए। अब देखिए एक पेपर तो पास कर लिए, ठीक है, पहला प्री पास कर लिए। अब मेंस में आते हैं। मेंस में क्या होता है, केस दो हो, एक केस ये बताता हूँ, एक केस ये बताता हूँ। ये केस क्या हुआ जिसमें फेल हो जाएंगे बीजेपी वाले, ये क्या केस क्या होगा जिसमें पास हो जाएंगे। मैं बीजेपी का नाम क्योंकि अभी रूलिंग में वही है, अमेंडमेंट बिल पास वही सब करेगी, ठीक है, तो आपको समझने के लिए ज़रूरी है, ठीक है, ताकि आप समझ पाएँ। अब देखिए केस फर्स्ट में क्या होता है, दूसरा केस बता रहा हूँ, एक तो 124 हो गया, या दूसरा केस क्या हुआ, प्रेजेंट एंड वोटिंग, ठीक है, जो प्रेजेंट हैं और जो वोटिंग कर रहे हैं, जो चाय पीने गए हैं उनकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ। मान लीजिए 120 लोग हैं, ठीक है, प्रेजेंट एंड वोटिंग 120 लोग हैं, 120 लोग हैं, यहाँ पर 120 का फिर दो तिहाई करेंगे। ये देखिए यहाँ पर क्या लिखा गया है, उपस्थित एवं मतदान करने वाले सदस्यों का दो तिहाई बहुमत द्वारा। देखिए उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों का दो तिहाई कितना 80 हो गया। पारित होगा या नहीं? नहीं पारित होगा। क्यों पारित नहीं होगा? 124 का आंकड़ा पार ही नहीं किया, ठीक है, आपका जो 80 है यहीं लटक गया, 124 का आंकड़ा पार करना ही पड़ेगा। अब देखिए कंडीशन दो क्या है, प्रेजेंट एंड वोटिंग कितने लोग हैं, 210, 245 में से 210 लोग प्रेजेंट हैं। अब इनका 210 का आप क्या करें, दो तिहाई निकाल लीजिए, कितना हो गया 140। अब 124 और 140, 124 से 140 बड़ा है ना, बस ये आपका बिल पास हो जाएगा, खुशी खुशी एनडीए वाले झूमेंगे, ठीक है। तो ये आपका क्या हुआ, ये आपका बिल पास हो गया और ये बिल नहीं पास हो गया। तो ऐसा देखिए राज्यसभा लोकसभा में क्या होता, मान लीजिए पाँच सौ तिरालीस से यहाँ दो सौ बहत्तर। अब इस एक इस आंकड़े को मतलब ये प्री है, इसे प्री मान लीजिए दो सौ बहत्तर लोग हैं आपका, मतलब पाँच सौ तिरालीस में दो सौ बहत्तर, तो अभी सीटें तो इनके पास ज़्यादा ही है, मान लीजिए बीजेपी एनडीए के पास ज़्यादा सीटें हैं तो दो सौ बहत्तर लोग आ ही जाएंगे। अब देखिए कंडीशन क्या होता है, मान लीजिए तीन सौ लोग हैं, तीन सौ का दो तिहाई करते हैं, ठीक है। मान लीजिए बीजेपी के सब पूरा सब कुछ मिला के जितने लोग सपोर्ट कर रहे हैं तीन सौ का दो तिहाई कर देते हैं, तीन सौ का दो तिहाई कितना हो गया, दो सौ हो गया, तीन कितना हो गया, तीन सौ काट देंगे, सौ दूने दो, दो सौ आ गया। पारित होगा ये कि नहीं, तो पारित नहीं होगा, क्योंकि दो सौ बहत्तर से 200 कम है। अब देखिए यहीं पर देखते हैं कंडीशन दो, 427 लोग मान लीजिए प्रेजेंट है, ठीक है, तो कितने लोग प्रेजेंट हैं, 427 नहीं उनतीस करिए, ठीक है, ताकि आपको कैलकुलेशन करने में आसानी हो। तब चार सौ उनतीस लोग करेंगे तो इसके कितना होगा, चार एक चार और तीन एक के तीन, तीन तीन चौक बारह, तीन त्रिका नौ, तो एक सौ तिरालीस गुणे दो, दो सौ छियासी लोग आ गए। अब देखिए दो सौ बहत्तर बड़ा है कि दो सौ छियासी बड़ा है, कौन सा बड़ा है, दो सौ छियासी बड़ा, मतलब दो सौ बहत्तर तो आप पहले ही प्री पास कर चुके हैं। जब मेंस की बात आए तो दो सौ बहत्तर लोग भी आपके आ रहे हैं, मतलब बीजेपी वाले दो सौ, वो दो सौ दो सौ बहत्तर वाला आंकड़ा भी पास कर लिए, दो सौ छियासी हो गया। तो यहाँ लिखा गया उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से पारित हो जो सदन की संख्या के आधे से ज़्यादा हो। तो यही कह रहा है कि अगर उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों का दो तिहाई, ये तो उपस्थित और present and voting P and B क्या है, प्रेजेंट एंड वोटिंग दो तिहाई बहुमत से पारित हो और जो सदन की संख्या से आधे से ज़्यादा हो, तो सदन की संख्या से आधे से ज़्यादा ये है दो सौ बहत्तर है और दो तिहाई बहुमत से पारित भी हो रहा है। यहाँ देखिए दो तिहाई बहुमत से पारित नहीं हो रहा तो ये बिल नहीं बनेगा, ये बिल बन जाएगा। तो आपका Special Majority यही सबसे ज़्यादा अगर कहीं से क्वेश्चन पूछा जाता तो इसी Special Majority से पूछा जाता। तो आपको हमेशा ध्यान रखना होगा, एक बार दो सौ बहत्तर लेंगे तो वो तो प्री पास हो जाएगा। अब फिर उसी का जितने, उसी का नहीं दो सौ बहत्तर का ही नहीं, जितने लोग प्रेजेंट रहेंगे पूरे सदन में उनका दो तिहाई ले लेंगे। फिर अगर वो दोनों आपका सेटिस्फाई हो रहे हैं, दो सौ बहत्तर से क्रॉस चले जा रहे हैं, तो आपका क्या हुआ, ये पास हो जाएगा। यहाँ पर एक सौ चौबीस से क्रॉस हो रहा है एक सौ चालीस, ये पास हो रहा है। यहाँ अस्सी ही हो रहा था तो नहीं क्रॉस हो जाए, पास होगा बिल, ठीक है। तो I hope आपको समझ में ये आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ रहा होगा तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर ठीक है, संसद के विशेष बहुमत और राज्यों की स्वीकृति द्वारा। अब देखिए इसमें क्या-क्या होता है। देखिए कुछ ऐसे बिल होते हैं जिसमें संघीय ढांचे की बात की जाती है। संघीय ढांचे मतलब जिसका आपका इफेक्ट किस पर पड़ेगा, राज्य पर भी, राज्य पर भी पड़ेगा, कोई भी संशोधन होगा, जिस पर कोई संशोधन होगा केंद्र पर भी पड़ेगा। तो क्या होगा, वही संघीय ढांचे का संबंध। तो ये आपका तीसरे वाला पार्ट हम बता रहे हैं, तो इसमें संघीय ढांचे से संबंधित फेडरल सिस्टम क्या होता है, जिसमें आपका राज्य और केंद्र दोनों का होता है, ठीक है, मतलब दोनों का प्रॉफिट लॉस कुछ भी होता है, मतलब कुछ भी अगर वहाँ पर चेंज हो तो उस पर फर्क पड़े तो ये होता है, ठीक है, दोनों को संतुलित रखना वही फेडरल होता है। संघीय संसद के विशेष बहुमत द्वारा संशोधित किया जाता है, तो ये भी होगा। इसके लिए आवश्यक है कि आधे राज्य विधानमंडलों में साधारण बहुमत के माध्यम से उनको मंजूरी मिली हो। जैसे अट्ठाईस राज्य हैं तो चौदह अगर आपको मिल गए हैं मंजूरी तो वो आपका बिल पास हो जाएगा, तो ठीक है। तो चौदह मतलब ये विशेष बहुमत तो आपका होना ही चाहिए। इसके बाद क्या होगा, आधे से ज़्यादा राज्य उस पर सहमति भी देंगे, ये इसमें कंडीशन फुल मतलब फुलफिल करना होगा। यदि कुछ राज्य बचे राज्य विधेयक पर कोई फैसला नहीं लेते तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जैसे आपका चौदह राज्य आपका इस पर बिल पर फैसला ले लेते हैं कहाँ इसको पास कर दिया जाए, फिर जो चौदह राज्य और बचे हैं वो कोई फैसला नहीं ले रहे हैं कि इसको पास किया जाए कि ना पास किया जाए, मतलब तो उसको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा, क्योंकि पचासी परसेंट तो दिया ही गया है कि पचास परसेंट आपका जो स्टेट है उनकी स्वीकृति होनी चाहिए, तो पचास परसेंट स्वीकृत हो गया, ठीक है। और ये और विशेष बहुमत द्वारा संसद में तो हो गया, दोनों ही पास हो जाएगा। अब और जो बचे राज्य हैं माने या ना माने कोई फ़र्क नहीं पड़ता। राष्ट्रपति का निर्वाचन इसकी प्रक्रिया इसकी प्रक्रिया केंद्र और राज्य की कार्यकारी शक्ति का विस्तार अगर करना हो, मतलब ये जो आपका तीसरा है ये कहाँ कहाँ पर लागू किया जा सकता है। तो जैसे केंद्र और राज्य की कार्यकारी शक्ति का विस्तार करना हो तो इसमें भी किया जा सकता है। राष्ट्रपति के निर्वाचन और इसकी प्रक्रिया में, क्योंकि राष्ट्रपति माना जाता है कि ये सभी के लिए होता है, राज्य के लिए भी, केंद्र के लिए भी, सबके लिए। केंद्र और राज्यों के भी विधायी शक्तियों का विभाजन भी होता है। वस्तु और सेवा कर जीएसटी अगर पूछा जाए तो किसके अंदर आता है? संसद के विशेष बहुमत और राज्यों की स्वीकृति द्वारा जीएसटी आता है, ठीक है। तो राज्य जीएसटी, क्योंकि जीएसटी क्या होता है आपका राज्य भी उसमें अपना कर संग्रह करती है और केंद्र भी करती है, तो दोनों लोग का ना एक फेडरल सिस्टम हो जाता है। अगर फेडरल की विशेषता अगर आपसे पेपर मेंस में लिखने का पूछे तो एक जीएसटी भी लिखिएगा, क्योंकि जीएसटी भी एक फेडरल का ही पार्ट है, क्योंकि वो दोनों में ही आपका काम करता है जीएसटी। सातवीं अनुसूची से संबंधित कोई विषय हो, सातवीं अनुसूची से संबंधित मतलब क्या होता है, एक राज्य सूची होती है, एक संघ सूची होती है, एक आपका समवर्ती जिसको कॉन्करेंट लिस्ट बोलते हैं, तो ये सब सूचियाँ होती हैं। तो उसमें क्या होता है, कोई भी विषय हो चेंज करना हो, आगे पीछे करना हो, तो ये आपका इसमें भी आपका यही होगा। संसद के संसद में राज्यों का जो प्रतिनिधित्व होता है, लाइक है आप क्या कह सकते हैं, राज्यसभा में राज्यों का प्रतिनिधित्व माना जाता है कि राज्यसभा में, तो उसमें भी कुछ संशोधन करना हो तो इसी से होगा। संविधान में संशोधन की संसद की शक्ति इसके लिए प्रक्रिया है, तो ये आपको याद रखना होगा कि ये तीसरा कहाँ कहाँ पर लागू होगा। अब देखिए संविधान संशोधन की आलोचना कब, ये सब पूरा हम आपका लक्ष्मीकांत ही है, इसमें अलग कुछ नहीं है, ठीक है। तो आप अलग कुछ मत समझिएगा कि मैं कुछ अलग आपको बता रहा हूँ। अब देखिए इसमें संविधान की जो आलोचना की गई है वो क्यों इसकी आलो मतलब संविधान की आलोचना नहीं, संविधान संशोधन की आलोचना की गई है कि मतलब इस तरह से नहीं करना चाहिए, क्यों? तो ये देखिए संसद ही संविधान के बड़े भाग को संशोधन कर सकती है। तो इनका मतलब है कि संसद ही सब कर सकती है और कोई कर नहीं सकता, ठीक है। तो ये भी एक आलोचना है, तो आलोचना हम कुछ भी लिख सकते हैं। राज्य विधानमंडलों की सीमित शक्ति, तो इसमें राज्य विधानमंडलों की सीमित शक्ति है, एक में तो है ही है, लेकिन अगर पचास परसेंट वहाँ पे लोग कर दिए तो जो पचास परसेंट राज्य बचे हैं, पचास परसेंट राज्य मतलब कि चौदह अगर कर दिए हैं फेवर में, तो जो चौदह राज्य बचे हैं उनका कोई मतलब ही नहीं रह जाता। तो ये भी आपका एक आलोचना ही कर सकते हैं। संयुक्त बैठक का कोई प्रावधान नहीं है, तो ये मुझे लगता है ये तो आलोचना होना ही नहीं चाहिए, क्योंकि संयुक्त बैठक का सही है प्रावधान नहीं है तो ये तो सही ही है, क्योंकि आपका राज्यसभा लोकसभा में जब अलग-अलग पारित होगा तो उसमें ज़्यादा टफ माना जाता है कि ये ज़्यादा आपका कॉम्प्लेक्स हो जाता है। तो जब ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होगा तो उसको आसानी से चेंज नहीं किया जा सकता है। तो ये संयुक्त बैठक का कोई प्रावधान नहीं है संविधान संशोधन में, ठीक है। अब देखिए यूएसए में क्या होता है, एक संवैधानिक परिषद कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन एक बना होता है, जिससे आपको Constitution amendment करना हुआ तो वहाँ पर एक संवैधानिक परिषद बना है। लेकिन भारत में ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है कि यहाँ पर संवैधानिक परिषद बनी रहे। ये आपका खुद ही संसद डिसाइड करती है कि इसको चेंज करना है कि नहीं। अब संसद में ये भी एक वो है, संसद के पास लोकसभा राज्यसभा ये, ये किससे मिलते हैं, प्रेसिडेंट से मिलकर बनते हैं, लेकिन इसमें सिर्फ लोकसभा राज्यसभा ही डिसाइड कर सकते हैं। इनिशिएट कहाँ होता है, इनिशिएट आपका आप ये लोकसभा या राज्यसभा में ही इनिशिएट, इनिशिएट किया जा सकता है कि आपका कहाँ पर ये चेंज होगा, मतलब ये जो आपका अमेंडमेंट बिल होगा ये कहाँ पर पहले पारित किया जाएगा। ये ऐसा नहीं होता कि ये इसको बिल को राष्ट्रपति लेकर आए, ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो ये भी एक आलोचना ही कर सकते हैं, नहीं कर सकता स्टेट। ये भी हो सकता है इसमें कि इसको स्टेट इनिशिएट नहीं कर सकता, मतलब स्टेट नहीं ला सकता कि ये चलिए आप Constitution amendment करिए, ठीक है। वो स्टेट आपका अपने लिए बना सकता है कि एक ये काउंसलिंग मतलब विधान परिषद बनाना है तो वो कर सकता है, लेकिन ये नहीं कर सकता कि किसी बड़े अमेंडमेंट की तैयारी कर रहा हो स्टेट लाने, ऐसा स्टेट नहीं ना इनिशिएट नहीं कर सकता। इंडिया में ओनली पचास परसेंट स्टेट प्रपोजल चाहिए, बट उससे में तीन दशमलव चार परसेंट का। देखिए इंडिया में सिर्फ अट्ठाईस राज्य हैं तो चार ही कर दीजिए, और यहाँ पर तीन बटा चार, ठीक है, पचास उसमें वहाँ पर पचास राज्य हैं, पचास का तीन बटा चार जितने राज्य होंगे उत उसका प्रपोजल चाहिए, ठीक है, उतना प्रपोजल। तो यहाँ थोड़ा सा टफ है, ठीक है, याद रखिएगा यहाँ से थोड़ा टफ है। स्टेट में भेजे गए बिल्स कोई टाइम लिमिट है, जैसे स्टेट में भेज दिया गया कोई बिल कि आप इसको देखिए क्या मतलब, तो उसकी कोई टाइम लिमिट नहीं है। तो चौदह जो राज्य उसमें साइन करेंगे उसको कोई कोई कभी रखे रहे, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता। इंटरफेरेंस एंड जुडिशरी कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती है, ठीक है। तो इसमें आपका जैसे कोई बिल आया, कोई Constitution amendment आया, तो इसको कई कई बार लेके चला जाया जा सकता है न्यायालय, मतलब मतलब कोर्ट में लेके जाया जा सकता है, ठीक है। इसमें ये नहीं लिया गया है कि इसको कोर्ट में नहीं लेकर जा सकता। तो इससे क्या होता है, टाइम भी लगता है, कॉम्प्लेक्सिटी भी बढ़ती है, तो सब कुछ डिले हो जाता है। तो ये भी आपका एक आलोचना में लिख सकते हैं। अब देखिए कई मतलब महान लोग हुए हैं जो बताए हैं कि ये अब हमारा Constitution amendment किस तरह से है। देखिए लच ये मतलब आलोचना नहीं है, ये मत समझिए कि इस आलोचना मतलब ये इनके इनका व्यू बताया गया है कि ये क्या सोचते हैं Constitution amendment के बारे में। लचीलेपन और जटिलता के बीच एक बेहतर संतुलन है ये, ठीक है। तो वो तो पहले ही बता दिए, हमारा रिजिड भी है, फ्लेक्सिबल भी है, ठीक है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर, यह एक फाइनल ड्राफ्ट नहीं है कनाडा की तरह, ठीक है। तो बी आर अंबेडकर जी ने कहा कि Constitution amendment होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये ऐसा मत मानिएगा ये पूरी तरह से एक फाइनल ही है, मतलब एक बार बन गया तो इसको बिगाड़ नहीं सकते। इसको अकॉर्डिंग मतलब अपने अकॉर्डिंग मतलब भविष्य के अकॉर्डिंग, फ्यूचर के अकॉर्डिंग आप बना बिगाड़ सकते हैं, बस बेसिक स्ट्रक्चर को मत टच करिएगा बस। तो ये फाइनल ड्राफ्ट नहीं है, तो ऐसा नहीं मतलब कि ये एक फाइनल रिजल्ट आ गया, इसमें कुछ चेंज कर सकते हैं आगे चल के, ठीक है। लेकिन कनाडा में कुछ ऐसा है कि यहाँ पर चेंज नहीं कर सकते हैं। ग्रेनविल ऑस्टिन क्या होते हैं, इन्होंने कहा यह Constitution amendment देखने में कॉम्प्लेक्स लगता है लेकिन बहुत ही सिंपल है, ठीक है। तो ग्रेनविल ग्रेनविल ऑस्टिन ने कहा है कि जो Constitution amendment देखने में तो कॉम्प्लेक्स है पर लेकिन बहुत आसान है, ठीक है। तो इतना आप ये याद रखिएगा। तो I hope आपको समझ में आ, आ गया होगा। अब ये आपका जो ये है, ये पूरा आप ये पूरा जितना भी दिया गया है इसको सब पढ़ लीजिए, क्योंकि एक एक चीज़ें मैं पढ़ाऊँगा आपसे। आप अगर मेरे चैनल बने हैं तो मैं आपको एक एक चीज़ें पढ़ाऊँगा, ठीक है, कि संघीय ढांचे से है और सभी कुछ कहाँ से पढ़ाऊँगा, लक्ष्मीकांत से ही पढ़ाऊँगा, ठीक है। तो एक अभी देखिए यहाँ से ये अभी अब कल यहाँ पर आपको पढ़ाएंगे महत्वपूर्ण प्रावधान और बुनियादी संरचना। तो अब यहाँ पर कुछ मत करिएगा, आप जाइए, आप लक्ष्मीकांत अगर हो तो उसको लीजिए और इसके बाद इस पीडीएफ को मेरे Telegram पर ये पड़ जाएगा। इस पीडीएफ को जैसे आप कहीं कंफ्यूज हो रहे हैं तो एक बार देखिए कि यहाँ पर कैसे पाँच सौ तिरालीस से दो बटा तीन कैसे ये आया है कैसे। तो वहाँ पर जैसे लक्ष्मीकांत कई लोग पढ़ते हैं तो थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसमें ये कैसे आया। तो अगर मैं अभी अगर आप पढ़ लिए होंगे तो थोड़ा सा कन्फ्यूजन आप जब पढ़ेंगे तो दूर हो जाएगा, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ रहा होगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और अपना फीडबैक ज़रूर दे दीजिएगा कि कैसा लग रहा है, ठीक है। हम इसको सीरीज को आगे बढ़ाएं कि मतलब आपको खुद ही पढ़ लेंगे, ठीक है, कुछ और पढ़ाएं तो आप बताइएगा, ठीक है। लेकिन पिछले वीडियो में बच्चों का रिस्पॉन्स अच्छा आया था, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।